नमस्कार दोस्तों आज हम आपको एक अलफांजो आम के बारें बताएंगे जो मैंने लगाया था जो कि क्राप्टेट पेड़ था जिसको मैं ऑनलाइन मंगा का लगाया था अपने घर पर तो उसमें भी फूल आ गया है तो चलिए उसका हम एक छोटा सा वीडियो बनाया है त तो आपको हम इसमें दिखाते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें चलो ले चलते हैं उस पेड़ के पास आपको दिखाते हैं उस पेड़ में कैसे फूल आया हुगा है देखिए अलफांजो का है छोटा सा पेड़ है और इसमें फूल आ चुका है ज्यादा बड़ा भी नहीं हुआ है छोटा सा है मैं इसको नीचे तक गाड रखा इसलिए छ यह अभी फूल आ गया है देखते हैं पर जहां तक मैं मानता हूं कि इसको रहने देता हूं और एक काम इसका देखना तो बनता है कि बाई अलफांजो है या नहीं है बाद में पता चले कि अलफांजो नहीं और कोई निकला हमको नरसरी वालों ने ब्योकूब बना दिया ऐसा नहीं होना चाहिए इसलिए हम इसका देखते एक पल लगा के देखेंगे पर अहां आप लोग भी बता सकते हो कमेंट करके कि यह फूल को रखना है या नहीं रखना ह चाहिए बाकी इसके बाद तो कुछ है नहीं बस यह फूल है थोड़ा हम नस्दीक से और दिखाते आपको कैमरे में देख सकते हैं छोटा फूल कितना प्यारा लग रहा है बाकी ऐसे देखने में दूर से देखने से आखोस देखने से कोई वह नहीं पर कैमरे से देखने में कितना बढ़िया लग रहा है अलब फंजो आमका पौदा है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो क्रपया सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और माइवलेज गार्डन के सब्सक्राइबर बने थैंक्यू पर वाच्चिंग दन्यवाद